अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका फिर से मैं स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Kuwait खबर यूट्यूब चैनल पे। तो साथियों, आज की वीडियो में कुवैत से सबसे पहली जो खबर दोस्तों आ रही है, Ministry of Interior unveil new deportation centre in Sulaibiya. Ministry of Interior के तरफ से साथियों डिपोर्टेशन सेंटर अलग अलग जगहों पे बनाई जाती है और अलग अलग जगहों पे दोस्तों डिपोर्टेशन सेंटर मौजूद है। डिपोर्टेशन सेंटर का मतलब दोस्तों ये होता है कि जिन प्रवासियों को कुवैत में पकड़ा जाता है इलीगल तरीके से या किसी तरह का वायलेशन करते हुए पकड़ा जाता है तो उन्हीं लोगों को डिपोर्ट किया जाता है, तो उसी को रखने के लिए एक डिपोर्टेशन सेंटर बनाया जाता है। तो कुवैत में एक नया डिपोर्टेशन सेंटर बनाया गया है सुलबिया एरिया में। जैसा कि वीडियो के सुन पे दोस्तों फोटोज़ वगैरह में आप देख सक रहे हो, बहुत सारे वर्कर हैं जिन्हें पकड़ा गया है जो कि इलीगल तरीके से कुवैत में रह रहे थे। पुलिस पुलिस वाले बहुत सारे इसमें हैं। तो दोस्तों कुवैत में सुलबिया एरिया में वहाँ पे डिपोर्टेशन सेंटर को खोला गया है, यानी उसे ओपन किया गया है और भारी मात्रा में वर्करों को वहाँ पे पकड़ पकड़ के लाकर वहाँ पे रखा जा रहा है। वहाँ पे रखने के बाद जैसे जैसा जिसका नंबर आएगा सभी को कुवैत से हमेशा के लिए डिपोर्ट कर दिया जाएगा। अगली जो खबर दोस्तों आ रही साथियों, कुवैत के मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट यानी कुवैत के जो मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट जिसे मौसम विभाग कहा जाता है, उनके तरफ से ऑफिशियली दोस्तों एक अनाउंसमेंट किया गया है, humidity to continue until next Thursday. यानी दोस्तों ह्यूमिडिटी, ह्यूमिडिटी का मतलब दोस्तों होता है गर्मी, तपिश, गर्मी कह सकते हो दोस्तों, या फिर मतलब ऐसा मौसम दोस्तों जो अच्छा नहीं होता है, तो उस तरह का मौसम कुवैत में होने वाला है। तो मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट जमाल इब्राहिम की तरफ से ये कहा गया है कि कुवैत में इस हफ्ते थर्सडे से काफ़ी ज़्यादा ह्यूमिडिटी होगी, यानी काफ़ी ज़्यादा गर्मी दोस्तों होगी, तो आपको थोड़ा संभल के रहना है और गर्मी से बचने के लिए जो गाइडलाइंस कुवैत में लोगों को बताई जाती है वो सभी गाइडलाइंस को आपको फॉलो करना है। The meteorological department announce that the humidity will reach forty percent in some area. और ये भी बताया गया है कि जो मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने कहा है कि बहुत सारे एरिया कुवैत में ऐसे होंगे जहां पे 40% तक वो दोस्तों ह्यूमिडिटी पहुंच जाएगा आने वाले वक्त में, तो भाई बिल्कुल आपको सावधान रहना है। अगली जो खबर दोस्तों आ रही साथियों, कुवैत के मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ की तरफ से। कुवैत, आप भाइयों आप लोग जानते होंगे, आप लोगों ने खबर को सुन ही लिया होगा, पूरी दुनिया में एक नया वायरस काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है, काफ़ी ज़्यादा वो खतरनाक है, जिसका नाम है एमपॉक्स, जिसे मंकी पॉक्स कहा जाता है। Kuwait is well prepare to control mpox viral infection, यानी कुवैत की तरफ से और मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ की तरफ से ऑफिशियली कल के दिन अनाउंसमेंट किया गया है कि कुवैत की पूरी मेडिकल टीम, कुवैत का पूरा सभी हॉस्पिटल्स वगैरह पूरी तरह से तैयार है यदि मंकी पॉक्स का एक भी वायरस कुवैत में आता है ताकि उससे लड़ने के लिए। साथियों बताया ये जा रहा है कि ये इन्फेक्शन, ये जो वायरस जो फैल रहा है, ये अफ्रीका के कुछ चुनिंदा देशों से ये फैल रहा है। अब तक हज़ारों लोग इस पर मारे भी जा चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल आप सही सुन रहे हैं, इस वायरस की वजह से, इस इन्फेक्शन की वजह से हज़ारों लोग अब तक पूरे अलग अलग मुल्कों में, अलग अलग देशों में मारी जा चुके हैं। और एक खबर दोस्तों और मैं बताता हूँ, फिलीपींस में पहला मंकी पॉक्स का केस को पाया गया है फिलीपींस में। तो ये ऑफिशियली फिलीपींस गवर्नमेंट की तरफ से भी अनाउंसमेंट किया गया था। यदि इस खबर को पढ़ना चाहते हो जाकर आप पढ़ भी सकते हो। तो दोस्तों ये कुछ खबरें थी, अपडेट्स थी जो कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। मिलता हूं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।